Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी Cognizable Offence के बारे में कि Cognizable Offence किसे कहते हैं। CrPC 1973 के अकॉर्डिंग संज्ञेय अपराध क्या होते हैं, आज ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आपको बता दूं जो crime होते हैं उन्हें दो भागों में डिवाइड किया गया है। एक है Cognizable Offence यानी कि संज्ञेय अपराध, दूसरा noncognizable Offence यानी कि असंज्ञेय अपराध। अपराधों का ये वर्गीकरण उनकी गंभीरता और उनके नेचर के ऊपर डिपेंड करता है। ऐसे crime यानी ऐसे अपराध जो बहुत गंभीर संगीन है यानी कि जो बहुत सीरियस कैटेगरी के होते हैं वो संज्ञेय अपराध यानी कि Cognizable Offence होते हैं। और जो अपराध सामान्य नेचर के होते हैं, छोटी कैटेगरी के होते हैं, जो ज़्यादा सीरियस नहीं होते हैं, उसे असंज्ञेय अपराध कहते हैं। For example cheating, forgery, defamation etcetera. CrPC के अकॉर्डिंग Cognizable Offence ऐसे मैटर होते हैं जो पहली सूचना के आधार पर या फिर किसी कानून के अनुसार से पुलिस के द्वारा किसी अपराधी को बिना वारंट के अरेस्ट किया जा सकता है। ऐसे अपराध को ही Cognizable Offence कहा जाता है, क्योंकि ये जो मैटर होते हैं ये सीरियस, अ, नेचर के होते हैं। इसी तरह से Mustak versus state of Uttar Pradesh के मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बिजली चोरी के अपराध को Cognizable Offence बनाए जाने की अनुशंसा की गई है, क्योंकि बिजली चोरी समाज के खिलाफ अपराध होता है, इसलिए ये एक Cognizable यानी कि संज्ञेय अपराध है। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आज मैंने आपको बताया है कि Cognizable Offence क्या है, यानी कि all serious offences are cognizable. Example अगर मैं आपको दूं Cognizable का, जैसे murder, rape, dowry death etcetera, ये एग्जाम्पल है Cognizable Offence के। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर सकते हैं। सो, आज की इस शॉर्ट वीडियो में सिर्फ इतना ही। So thank you so much.